नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। तो आज हम बात करेंगे ITC शेयर के बारे में, जो कि हमको काफ़ी बड़ी गिरावट के साथ आप देखिए चल रहा था आज के दिन, लेकिन लास्ट में आते आते हमको एक अच्छी यहाँ पे रिकवरी इसकी देखने को मिली, जो कि इसका लो था लगभग दो सौ दो सौ एक पॉइंट पचासी के आसपास इसका लो था। उससे यहाँ पे हम अच्छी एक रिकवरी देखने को मिली लगभग तीन चार रुपये और लगभग दो सौ पाँच रुपये और पचास पैसे के आसपास हमको यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिली है। सो ये जो इसकी यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनी थी, जो कि इसका काफ़ी टाइम से यहाँ पे आप देखिए सपोर्ट ले रही थी। पिछले दिन भी हमको यहाँ पे इसके आसपास इसने सपोर्ट लिया, इसके नीचे ज़रूर यहाँ पे गया, लेकिन उसके बाद यहाँ पे हमको क्लोजिंग इसके ऊपर ही देखने को मिली। सो सेम हमको आज भी हमको ऐसा ही देखने को मिला है। आप देखिए यहाँ पे जो शेयर है वो काफ़ी नीचे की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद जो मार्केट में हमको रिकवरी देखने को मिली, सेम हमको ITC में भी काफ़ी बड़ी हमको खरीदारी इसके अंदर देखने को मिली और यहाँ पे शेयर जो लगभग इसी ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पे अभी ये चल रहा है। तो जब तक ये ट्रेंड को ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ये तोड़ता नहीं है, इसके नीचे कोई यहाँ पे बड़ी कैंडल नहीं बनाता, तब तक यहाँ पे मैं कहूँगा ITC शेयर के अंदर यहाँ पे खतरे वाली कोई यहाँ पे बात नहीं है। सो अभी भी इसके ऊपर है, जो कि यहाँ पे एक अच्छा बहुत संकेत है। और यहाँ पे हम देखेंगे इसके वॉल्यूम भी हमको आज के दिन काफ़ी इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। और इसके साथ हम यहाँ पे देखेंगे आज के दिन इसके अंदर काफ़ी लोगों ने यहाँ पे बाइंग वगैरह भी की है, क्योंकि यहाँ पे ITC काफ़ी लोअर लेवल्स के आसपास यहाँ पे आ रहा था। सो आपको यहाँ पे आने वाले दिनों में क्या इसके यहाँ पे लेवल देखने को मिल सकते हैं, क्या यहाँ से शेयर जो है वो ऊपर की ओर जा सकता है, इसके क्या क्या इसके यहाँ पे चांसेस बनते हैं। तो आपको अगर बाइंग वगैरह करनी है तो यहाँ पे किन लेवल्स के ऊपर आपको यहाँ पे बाइंग के ऊपर ध्यान देना चाहिए, इसके बारे में ही हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सके। सो, यहाँ पे आप देखिए लगभग आज का जो पंद्रह मिनट का चार्ट है यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको। आज का जो पंद्रह मिनट का चार्ट है यहाँ पे आप देखिए आज के दिन हमको यहाँ पे काफ़ी बड़ी इसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही थी और जिसके बाद आप देखिए हमको एक अच्छी खासी यहाँ पे रिकवरी भी यहाँ पे देखने को मिली है। पहले पंद्रह मिनट में आप देखिए यहाँ पे जैसे ही शेयर यहाँ पे आज के दिन मार्केट ओपन हुई, मार्केट में यहाँ पे काफ़ी पैनिक बना हुआ था पहले शुरू से ही यहाँ पे, और उसके बाद अब देखिए पहले आधे घंटे के अंदर अंदर ही यहाँ पे काफ़ी नीचे की और हमको यहाँ पे ITC के लेवल देखने को मिले। लेकिन उसके बाद यहाँ पे हमको उसी वॉल्यूम के साथ आप देखिए यहाँ पे जो जो वॉल्यूम हमको यहाँ पे शेयर नीचे आता हुआ देखने को मिला था, उसी वॉल्यूम के बाद आप देखिए जब यहाँ पे शेयर ऊपर ही जा, जाने की कोशिश की तब आप इसमें वॉल्यूम देख सकते हैं काफ़ी बड़े वॉल्यूम के साथ यहाँ पे लोअर लेवल्स के आसपास हमको बाइंग देखने को मिली। वॉल्यूम आपको आप देखिए सेलिंग से ज़्यादा हमको पंद्रह मिनट के अंदर यहाँ पे वॉल्यूम देखने को मिला है। उसके बाद आप देखिए ये जो इसकी यहाँ पे एक सपोर्ट बना हुआ था लगभग दो सौ तीन रुपये का, इसको यहाँ पे पहले इसने तोड़ने के बाद यहाँ पे दोबारा इसके ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे नहीं तोड़ पाया क्योंकि मार्केटिंग में हमको यहाँ पे एक अच्छा यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा पैनिक के अंदर ही यहाँ पे चली थी, जिसकी वजह से यहाँ पे हमको ITC के अंदर फिर से यहाँ पे थोड़ी यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली। लेकिन फिर भी यहाँ पे आप देखिए काफ़ी बड़े वॉल्यूम के साथ हमको यहाँ पे नहीं देखने को मिली, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे वॉल्यूम हमको ज़रूर देखने को मिला, लेकिन फिर भी यहाँ पे काफ़ी बड़ा वॉल्यूम हमको यहाँ पे नहीं देखने को मिला। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे वॉल्यूम की कमी के कारण यहाँ पे थोड़ा टाइम इसने कंसोलिडेट किया और जैसे ही यहाँ लोअर लेवल्स के आसपास आया उसके बाद आप देखिए हमको यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे बाइंग देखने को मिली। आप देखिए थोड़ा थोड़ा यहाँ यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज होता हुआ गया और लगभग यहाँ पे दो सौ एक रुपये से यहाँ पे लगभग शेयर जो है वो दो सौ पाँच रुपये के लेवल तक यहाँ पे हमको आता हुआ देखने को मिला। सो अभी भी ये जो इसकी ट्रेंड लाइन है इसी के आसपास यहाँ पे ये शेयर जो है वो ITC का चल रहा है। सो कल के दिन इसमें हमको क्या देखने को मिल सकता है। सो मान लीजिए यहाँ पे आप देखिए लगभग एक दिन के चार्ट के ऊपर इसका जो दो यहाँ पे अभी जो एक दो दिन के अंदर यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिले हैं, एक जो यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन बनी हुई जो कि यहाँ पे इसकी लॉन्ग टर्म की आप देख सकते हैं ट्रेंड लाइन है, इसी के आसपास यहाँ पे ये शेयर जो है वो चल रहा है, इसी जोन के अंदर अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। आप देखिए इसी जोन के अंदर अंदर। सो जब तक इस जोन से यहाँ पे हमको बाहर नहीं निकलता हुआ देखने को मिलता तब तक यहाँ पे मैं कहूँगा ITC के शेयर के अंदर आप यहाँ पे बने रह सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी यहाँ पे मैं कहूँगा लगभग दो सौ पाँच रुपये के लेवल के आसपास यहाँ पे आप चाहें तो इसमें बाइंग वगैरह कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि मार्केट काफ़ी यहाँ पे वॉलेटाइल बनी हुई है और यहाँ पे मार्केट में आप देखिए हमको काफ़ी उतार उतार चढ़ाव यहाँ पे देखने को मिले और लगभग अपने हाई के आसपास ही यहाँ पे अभी तक चल रही है। तो हो सकता है अगर मार्केट में क्रैश आता है तो ITC शेयर के अंदर भी हमको यहाँ पे थोड़ा क्रैश आता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो निफ्टी फिफ्टी है वो लगभग आप देखिए इसका जो प्रीवियस हाई था जो लगभग यहाँ पे आप देखिए 2020 में लगभग 12,300 के आसपास चल रही थी, उससे काफ़ी ज़्यादा ऊपर की ओर हमको निफ्टी फिफ्टी जो है वो भी चलता हुआ देखने को मिला। लेकिन ITC शेयर के अंदर आप देखिए जो इसका लगभग दो सौ दो हज़ार बीस में स्टार्टिंग है, यहाँ पे पेंडेमिक से पहले जो यहाँ पे लेवल था उसी लेवल को इसने एक बार ज़रूर टच किया, लेकिन फिर भी उसके निचले लेवल्स तक की यहाँ पे अभी चल रही है। सो अगर गिरावट आती है मार्केट के अंदर तो ITC शेयर में भी गिरावट आएगी, लेकिन इतनी बड़ी गिरावट नहीं आएगी क्योंकि यहाँ से लोअर लेवल से काफ़ी ज़्यादा रिकवरी भी नहीं हमको देखने को मिली ITC शेयर के अंदर, जो कि यहाँ पे क्रैश के लिए यहाँ पे मैं कहूँगा ITC शेयर के अंदर लिए एक अच्छा यहाँ पे संकेत है। सो अगर मान लीजिए यहाँ पे मार्केट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लगभग दस पंद्रह परसेंट यहाँ पे क्रैश हो जाती है तो ITC में भी लगभग लगभग हमको यहाँ पे एक सौ नब्बे, एक सौ अस्सी के लेवल तक ही यहाँ पे जाता हुआ देखने को मिल सकता है। इससे नीचे जाने के इसके बहुत ही यहाँ पे कम चांसेस बनते हैं। सो ये तो रहा लॉन्ग टर्म का यहाँ पे व्यू। और यहाँ पे शॉर्ट टर्म के आप देख सकते हैं इसके जो दो सपोर्ट बने हुए हैं, लगभग एक ये जो ट्रेंड लाइन बनी हुई है और दूसरा यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ये जो इसका एक सपोर्ट बना हुआ है दो सौ तीन रुपये के आसपास, दो सौ तीन रुपये साठ पैसे पचास पैसे के आसपास इसका एक सपोर्ट बना हुआ है। सो आपको यहाँ पे क्या करना है, अभी आप देख सकते हैं ये जो लेवल है, आप देखिए यहाँ से शेयर जाता है, इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करता है बार बार। यहाँ पे इसने देखिए यहाँ पे ट्रेंड लाइन को फॉलो किया है। सो अगर यहाँ पे आप बाइंग करना चाहते हैं तब यहाँ पे मैं कहूँगा आप इसके अंदर बाइंग वगैरह कर सकते हैं। यहाँ से शेयर जब तक ये जो लेवल है लगभग दो सौ तीन, दो सौ, दो सौ तीन रुपये पचास के आसपास, इसके नीचे अगर यहाँ पे हमको क्लोजिंग जब तक इसकी नहीं देखने को मिलती वॉल्यूम के साथ, तब तक यहाँ पे इस शेयर के अंदर आप बने रह सकते हैं। इस लेवल से थोड़ा नीचे आप यहाँ पे इसमें दो सौ रुपये के आसपास इसके अंदर आप अपना चाहे तो स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और उसके बाद इस लेवल के आसपास इसमें बाइंग वगैरह कर सकते हैं। इस यहाँ शेयर, यहाँ से शेयर जो ऊपर जाने के थोड़े यहाँ पे चांसेस ज़रूर बनते हैं, लेकिन यहाँ पे इसका जो यहाँ पे लगभग 211 212 के आसपास जो इसका यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, इसके आसपास यहाँ पे आप चाहे तो थोड़ा सा यहाँ पे अटक सकते हैं। अगर इस लेवल को यहाँ पे इसने अच्छे खासे से यहाँ पे वॉल्यूम के साथ पार कर लिया, तब इसके यहाँ पे लेवल जो है वो फिर से हमको लगभग 230 के लेवल हमको आते हुए देखने को मिल सकते हैं एक, अगले एक डेढ़ महीने के अंदर। तो अभी बाइंग का यहाँ पे काफ़ी बड़ा यहाँ पे हमको बढ़िया एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यहाँ पे मैं क्यों कह रहा हूँ आपको बाइंग वगैरह करनी है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं आज के दिन जो मार्केट है हमको यहाँ पे काफ़ी गिरावट इसके अंदर देखने को मिली, लेकिन लोअर लेवल से जो यहाँ पे हमको बाइंग देखने को मिली है वो यहाँ पे आप यहाँ पे आराम से देख सकते हैं। लगभग तीन बजे तक जो हमको डेटा देखने को मिला है उसमें तीन करोड़ साठ लाख के आसपास टोटल क्वांटिटी जो है वो ट्रेड हुई है, जिसमें से तीन करोड़ साठ लाख में से लगभग दो करोड़ इकतीस लाख के आसपास हमको यहाँ पे डिलीवरी लोगों ने उठाई है, लगभग सिक्सटी फोर परसेंट के आसपास, जो कि यहाँ पे मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा हमको डिलीवरी परसेंटेज आज के दिन इसमें देखने को मिली, क्योंकि यहाँ पे शेयर जो है वो लोअर लेवल्स के आसपास यहाँ पे हमको मिल रहा था। इसी वजह से जो यहाँ पे लॉन्ग टर्म का व्यू बना के रखे थे ITC शेयर के अंदर, वो यहाँ पे लोअर लेवल्स के आते ही यहाँ पे ITC के अंदर बाइंग वगैरह कर रहे हैं। सो यहाँ पे मैं एक और चीज़ कह दूँ, लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन शेयर, अगर आप इस लेवल के आसपास यहाँ पे इसमें खरीदारी भी कर लेते हैं और शेयर जो है वो नीचे की ओर भी आ जाता है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे पैनिक करके पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है ITC शेयर के अंदर। ये ऐसा यहाँ पे शेयर आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म में ये लेवल के ऊपर आपको यहाँ पे ज़रूर रिटर्न दे के जाएगा। भले यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए चाहे यहाँ पे थोड़ा करेक्शन अगर मार्केट में आती है तो नीचे की ओर आए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको यहाँ पे हमेशा फ़ायदा ही दे के जाएगा। इसीलिए यहाँ पे लोअर लेवल्स के आसपास जैसे ही यहाँ पे शेयर आया, लोगों ने यहाँ पे अंधाधुंध आज के दिन बाइंग हमको इसके अंदर देखने को मिली है। सो, पिछले आप देख सकते हैं लगभग हमको पिछले दिन लगभग एक करोड़ उनतीस लाख, एक करोड़ पंद्रह लाख, तेरह लाख, एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास, और आज के दिन हमको लगभग दो करोड़ तीस लाख के आसपास डिलीवरी देखने को मिली है। यहाँ पे मैं कहूँगा लगभग काफ़ी ज़्यादा हमको आज के दिन डिलीवरी देखने को मिली है। और डिलीवरी परसेंटेज भी आप देखिए लगभग सिक्सटी फोर परसेंट, लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास हमको डिलीवरी देखने को मिली है, जो कि आप देख सकते हैं लगभग हमको पिछले एक महीने में कभी भी इतनी यहाँ पे डिलीवरी नहीं देखने को मिली, क्योंकि लोअर लेवल्स के आसपास था, इसलिए लोगों ने यहाँ पे अंधाधुंध बाइंग इसके अंदर की है। तो यहाँ से हो सकता है अगर हमको अगले एक दो दिन और यहाँ पे बाइंग आती हुई देखने को मिलती है तो यहाँ से शेयर जो है फिर से अपसाइड की ओर हमको एक मोमेंटम अच्छा पकड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। सो इस लेवल से आपको बिल्कुल ध्यान देना चाहिए 212 के लेवल को। अगर इस लेवल को यहाँ पे वॉल्यूम के साथ अगर हमको एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड की ओर बनता हुआ देखने को मिलता है, इस लेवल को अगर यहाँ पे तोड़ता है तो उसके बाद जो इसके अगले टारगेट होंगे वो लगभग यहाँ पे 225 230 के आसपास ही इसके टारगेट यहाँ पे जा सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ, जो भी आपका निर्णय होगा अपना एनालाइज खुद कीजिए, इसके बाद ही कोई भी पोजीशन वगैरह बनाइए। सो अगर आपने ITC के अंदर इन्वेस्टमेंट किए तो मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपने किस लेवल के आसपास ITC में बाइंग वगैरह की है। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।